Good morning, आज के lecture में हम लोग देखेंगे tail recursion and its elimination recursion हमने देखा था, तो tail recursion होता है जबकि जो recursive call है, वो function के सबसे last में हो जैसे कि यह function है, func n ले रहा है if n is less than n, return कर दे रहा है, पुरानी function की तरह ही है otherwise क्या कर रहा है, print करा दे रहा है n को और function call कर रहा है n-1, ठीक है, तो जो function call हो रही है वो सबसे last में हो रही है, ठीक है, जो last statements है वो ही function call है, तो इस तरह का जब भी हो आता है condition तो इसको कहते हैं tail recursion, ठीक है, means tail means सबसे नीचे, recursion means recursive call, तो जब recursive call है वो सबसे last में हो रही हो, तो इसको कहते हैं tail recursion लेना पड़ेगा, तो अगर n-1 हो रहा है, तो हर बार एक एक होगा, तो n का लगभग, n-size का हमें stack का जरुद पड़ेगा, ठीक है? तो यह जो space complexity है, यह n हो जात रही है, stack को लेने के लिए, लेने के चक्कर में, तो order of n हो जा रहा है, अगर हम इसको हटा देंगे, तो eliminate कर प एक method है, label, ठीक है, तो एक label बना लेते हैं, ठीक है, और एक go to statement होता है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले वही condition n is less than 0 है, तो return कर देंगे, otherwise printf का statement है, वो लिख देंगे, इसके बाद क्या हो रहा था कि n-1 function call हो रहा था, n-1 को लेके, ठीक है, तो क्या करेंगे, n का value n-1 कर देंगे, और फिर से go to एक statement call करेंगे, जो कि इसको label तक पहुचा दे, तो यहाँ पर क्या हो रहा था, y function बार बार call हो रहा था, इस बार क्या हो, जब function call होगा, तो हमें इस line पर जाना पड़ेगा, तो यह क्या कर रहा है, function को नहीं call कर रहा है, उसके अंदर एक label बना दिय तो यह बार बार जाएगा, label तक जब तक कि यह condition true नहीं होती, जैसे यह condition true होगी, तो direct return हो जाएगा, तो elimination का काम है, कि एक label लिया, और उस label में go to statement कर दिया, तो यह हर बार इतना statement बार बार execute होता रहेगा, ठीक है, एक्स्ट्रा stack में memory नहीं लगेगी, तो order of one, कोई stack का वो इसका space complexity हो जाएगा, तो इस तरह से हम tail recursion में जो recursive call है, उसको हम eliminate कर सकता है, ठीक है, चलिए, ठीक है, आज के लिए इतना है, काफी है, thank you